हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing great. अगर आप लोग ECONOMICS CLASS 11 में अच्छा स्कोर करना चाहते हो तो ये 15 ऐसे क्वेश्चंस हैं जिन पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस रखना है ताकि जो आपका स्कोर है वो मैक्सिमाइज हो जाए और आप लोग एक अच्छे स्कोर तक पहुँच जाओ। So my name is Harsh Thapar and today we are going to discuss the 15 most important questions of economics class 11th। So let's start. देखो, जो पहला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है difference between primary and secondary source of data. आपको बताना है कि प्राइमरी सोर्स ऑफ डेटा और सेकेंडरी सोर्स ऑफ डेटा में क्या डिफरेंस होता है। मिनिमम आपको 4 से 5 डिफरेंसेस लर्न करके जाने हैं, ठीक है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है ये, मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये क्वेश्चन पूछता ही पूछता है वो आपसे, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स वाली बुक में से आपका ये क्वेश्चन और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है व्हाट इज ECONOMICS. बच्चों को लगता है कि बहुत छोटा क्वेश्चन है, ECONOMICS को एक्सप्लेन करो, व्हाट इज ECONOMICS, पढ़ के नहीं जाते हैं, लेकिन एग्जामिनर रिपीटेडली इस क्वेश्चन को पूछता है आपसे, क्योंकि एग्जामिनर को पता है कि आप इस क्वेश्चन पे ध्यान नहीं दोगे, बट आपको इस साल इस क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है ताकि आप लोग का क्वेश्चन सही हो जाए। थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बार डायग्राम और पाई डायग्राम से रिलेटेड। आपको बार डायग्राम और पाई डायग्राम दोनों अच्छे से बनाने आने चाहिए। कोई ऐसा इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, बार डायग्राम और पाई डायग्राम बनाना कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, एक बार प्रैक्टिस करोगे तो आप लोगों से ही बन जाएंगे। अगर आपको लगता है कि इसमें डिफिकल्टी आती है तो मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो बना सकता हूँ इसके ऊपर भी। मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोगों को इस पर वीडियो चाहिए बार डायग्राम पाई डायग्राम पे, मैं डेफिनेटली आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा। फोर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्कैटर डायग्राम के ऊपर, कोरिलेशन का जो चैप्टर है उसमें से क्वेश्चन है, स्कैटर डायग्राम आपको बनाना आना चाहिए। फिफ्थ जो आपको न्यूमेरिकल रहेगा स्टैटिस्टिक्स से वो है स्पीयर्समैन्स रैंक कोरिलेशन। एक क्वेश्चन पक्का इसका आता ही आता है हर साल रैंक कोरिलेशन के ऊपर, ठीक है। सिक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। आपको कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बनाना आना चाहिए। इसका दूसरा नाम होता है कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स। कुछ भी बोल लो, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बोल लो या कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स बोल लो, कुछ भी बोल लो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये भी आपको प्रिपेयर करना आना चाहिए न्यूमेरिकली, ठीक है। सेवंथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है difference between positive and normative economics. Positive economics और नॉर्मेटिव ECONOMICS में क्या डिफरेंसेस होते हैं आपको बताने हैं। 4 से 5 डिफरेंसेस लर्न करके जाना मिनिमम, ठीक है। एट्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है central problems of an economy, जो कि what to produce, how to produce, for whom to produce होती है, उसी से रिलेटेड है ये कि सेंट्रल प्रॉब्लम्स क्या होती है इकोनॉमी में। नाइन्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहेगा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होती है और उसके एग्जाम्पल्स के साथ इसको लर्न करके जाना, बिना एग्जाम्पल्स के लर्न करके मत जाना, विद एग्जाम्पल करके लर्न करके जाना इसको with examples. Tenth most important question है consumer equilibrium through indifference curve approach. Indifference curve approach के थ्रू आपको कंज्यूमर इक्विलिब्रियम बनाना आना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है।
इलेवेंथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फैक्टर्स अफेक्टिंग डिमांड। ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो डिमांड को अफेक्ट करते हैं वो आपको बता, पता होने चाहिए। ट्वेल्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है law of return to a factor. Law of return to a factor बोल लो या लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन बोल लो, कुछ भी बोल लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। थर्टींथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है law of supply. Law of supply क्या होता है with diagram and table. Table and diagram के साथ लर्न करके जाना, ऐसे मत लर्न करना इसको, ठीक है। नॉर्मल डेफिनेशन लर्न करके चले जाओ, ऐसा नहीं होना चाहिए, विद टेबल एंड डायग्राम करके जाना। फोर्टीन्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट और उसके फीचर्स। परफेक्ट कंपटीशन मार्केट क्या होती है और उसके फीचर्स क्या होते हैं आपको बताना है। फिफ्टीन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है price ceiling and price floor के ऊपर। प्राइस सीलिंग और प्राइस फ्लोर क्या होता है वो आपको बताना है, इनके इंप्लीकेशंस क्या होते हैं इकोनॉमी पे ये भी बताना है आपको, ठीक है। तो ये पंद्रह ऐसे क्वेश्चंस है जो आपके ज़्यादातर एग्जाम में रिपीट होते हैं, इनको पेन डाउन कर लो, जो भी बुक फॉलो करो उनमें से इनको लर्न कर लो, जो प्रैक्टिस करने है प्रैक्टिस कर लो, लेकिन अभी से तैयारी करना शुरू कर दो ताकि आपका जो स्कोर है वो मैक्सिमाइज हो जाए। तो तब तक के लिए all the very very best. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स आप लोगों से पहले मिलते रहें। Thank you.